पिमपरी हिंजवडी परिसर में बिजली की करंड के चपेट में आकर तीन मजदूर जल जल कर तडप तडप कर दम तोड़ दिया यह घटना कल शाम हिंजवडी फेस्त्री भोईरवाडी जय गड़ेश कालोनी में घटी सुधाकर विठल तलवार और देवेंदर प्रकास बाबर पर अपरात पंजिक्रित हुआ है इस घटना में संगीता राजू परांडिकर ने हिंजवडी पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कर आई है पुलिस के अनुसार हिंजवडी फेस्त्री गड़ेश नगर से भोईरवाडी के पास खंभे पर रोशनाई वलू लगाने का काम शुरू था फरियादी संगीता के पती राजू उसका भाई सागर दोस्त सागर मशाल कर तीनो एक ठेकेदार के पास काम करते थे तीनो खंभे की लाइट लगा रहे थे बिजली की सप्लाई शुरू होने से करंट लगा और आग जलने लगी सभी को करंट की आग चपेट में ले ली और जला कर खाक कर दिया आरोपी सुरक्षा की दिश्टी सी कोई सुविधा ब्योस्ता नहीं दी थी जिसके कारण हादसा होने पर मजदूर बच नहीं सके आगे किजाच हिंजवडी पुलिस कर रही है भी अशार सिनूच पूरे